Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So MPSET 2023 examination अभी हो चुका है एंड मुझे पूरा विश्वास है कि पेपर वन के मेरे जितने भी रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनका एग्जाम बहुत ही अच्छा हुआ होगा। सो, आज इस video में अभी हुए पेपर में पेपर वन का डिटेल एनालिसिस मैं आपके लिए लेकर आऊंगी कि ओवरऑल पेपर कैसा आया था एंड उसके साथ ही पेपर वन के 50 क्वेश्चंस के करेक्ट आंसर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। एंड इसका ये फायदा है कि आपको रिजल्ट का इंतजार करने की जरूरत नहीं है, अभी ही अपने मार्क्स चेक करके आपको एक क्लियर आइडिया हो जाएगा कि आप एग्जाम क्वालिफाई कर पाओगे या फिर आपको फिर से तैयारी करने की जरूरत रहेगी। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस video में एंड तक बने रहिएगा। अपना फीडबैक, अपना जो भी आंसर्स हैं, जो भी स्कोर है वो भी मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा कि हमारा कोर्स जो आपने इतने महीनों से फॉलो किया उससे आपको कितना फायदा हुआ है। ओके, सो ओवरऑल अगर हम पेपर वन की बात करें तो paper easy to moderate level का था। वैसे तो 90% स्टूडेंट्स के लिए पेपर बहुत ही ज़्यादा इजी था, हमने जितना पढ़ाया था। अगर हम लोग ओवरऑल बात करें 50 क्वेश्चंस में से लगभग लगभग 35 से 40 क्वेश्चंस तो एज it is वहीं से आए थे जो मैंने अपने लेक्चर्स में, जो मैंने अपनी पीपीटीज में आपके साथ शेयर किए हुए हैं। मॉडरेट पेपर उन स्टूडेंट्स के लिए था जो कि बहुत ज़्यादा मैथमेटिक्स के ऊपर डिपेंडेंट थे, लेकिन मैथ्स में आपको पता होगा कि Data Interpretation से एक भी क्वेश्चन आया ही नहीं था, तो इसलिए बच्चों को थोड़ा सा यहाँ पर टफ लगा है स्कोर करने में। जिनका मैथ्स अच्छा है तो वो Data Interpretation से अच्छा स्कोर कर सकते थे। इसके अलावा अगर हम बात करें Teaching Aptitude की, सो Teaching Aptitude बहुत ही ज़्यादा ईजी आया था। जहां जहां से मैंने क्वेश्चंस आपको बताए थे वहीं से एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस में से एज it is चीजें पूछी गई थी। इसके अलावा Logical Reasoning में, Logical Reasoning के मेरे सिर्फ टेन लेक्चर्स मैंने आपको करवाए थे एंड मैंने श्योरिटी दी थी कि इसके अलावा कहीं से भी कुछ नहीं आएगा। सो, वही हुआ, इन टेन लेक्चर्स के अलावा कहीं से भी एक्स्ट्रा कुछ भी एग्जाम में नहीं पूछा गया है ना। इसके अलावा हायर एजुकेशन में जो स्टैटिक चीजें होती हैं वो एज it is I थी। थोड़ा सा एक आधा क्वेश्चन करंट अफेयर से आया था, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में से आया था। इसके अलावा People and Environment में से थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड पार्ट ये था कि हमने जितने भी प्रोटोकॉल्स पढ़े थे जैसे मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, पेरिस एग्रीमेंट, ये चीजें थोड़ा सा एग्जाम में मिस रही थी। इसके अलावा reading Comprehension was very very easy, ये इतना ज्यादा आसान था कि नाइन्थ टेंथ का बच्चा भी उसको कर सकता था। Research Aptitude और Communication यूनिट थोड़ा सा हम बोल सकते हैं कि बहुत आसान भी नहीं था, तो आसान से थोड़ा सा एक लेवल अप इसमें जा चुका था। एंड आईसीटी भी काफी इजी था। आईसीटी में कुछ फुल फॉर्म्स मैंने आप लोगों को बताई थी, उन फुल फॉर्म्स में से एज it is questions आए थे। ओके, सो ये एक ओवरऑल एनालिसिस था मेरे अकॉर्डिंग। आपके अकॉर्डिंग क्या है मेरे साथ कमेंट करके जरूर शेयर कीजिएगा। ओके, सो इसी के साथ अब वन बाय वन हम हर एक क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन है, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स भी यहाँ पर देख लीजिए, मैं सिर्फ आंसर बताऊंगी। Which method of teaching develop spirit of inquiry in student. So कौन सा वो ऐसा मेथड होता है टीचिंग का जो कि बच्चों में पूछताछ की भावना को विकसित करता है। सो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, ह्यूरिस्टिक मेथड। अगला प्रश्न है which of the following DTH channel. देखो इसमें ना प्रश्न पढ़ने की जरूरत ही नहीं थी, जैसे ही यहाँ पर डीटीएच चैनल की बात की डायरेक्टली आपको आंसर पता होना चाहिए, स्वयं प्रभा। तीसरा है यहाँ पर choice based credit system, CBCS मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया था। सीबीसीएस का मतलब क्या होता है कि टीचर सेंट्रिक जो मेथड होता है, यानी कि शिक्षा शिक्षक केंद्रित जो विधि होती है पढ़ाने की, उसको हम विद्यार्थी केंद्रित की तरफ को मूव करेंगे। सो करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी। अगला है टीचिंग एक कौन सा प्रोसेस है, ये मैंने अभी दो तीन दिन पहले ही एमसीक्यूज में आपको करवाया था कि टीचिंग एक ट्राइपोलर प्रोसेस है। ट्राइपोलर मतलब टीचिंग के दौरान हमारे पास तीन पोल्स होते हैं, एक टीचर होता है, एक स्टूडेंट होता है, एक उनका सिलेबस यानी कि करिकुलम होता है। तो तीन पोल्स पर एक टीचिंग का पूरा प्रोसेस डिपेंडेंट होता है, ठीक है। इसके बाद सॉरी, यहाँ पर आप देख सकते हो लेवल्स ऑफ टीचिंग, बार बार मैंने आपको कहा था कि या तो एक क्वेश्चन ब्लूम्स टेक्सोनॉमी से आता है या फिर एक क्वेश्चन लेवल्स ऑफ टीचिंग से आता है, तो वही एज इट इज आया। तीन लेवल्स पूछे हैं, मेमोरी लेवल, अंडरस्टैंडिंग लेवल और रिफ्लेक्टिव लेवल। सो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। आगे देखते हैं क्वेश्चंस। एसपीएसएस का full form statistical package for social sciences. Question number six का थर्ड आंसर बिल्कुल करेक्ट है। एंड uh, ये जिन स्टूडेंट ने मुझे क्वेश्चन पेपर शेयर किया है उनके मैक्सिमम क्वेश्चंस बिल्कुल सही हैं जो उन्होंने अटेम्प्ट किए हैं, ठीक है। सो अगर आपने भी रेगुलर क्लासेस मेरी लगाई होंगी तो जरूर आपका पेपर भी अच्छा हुआ ही होगा। Which of the following is the first step of research process? So इसका रिसर्च का पहला स्टेप होता है identification of broad area of research, कि कहाँ से रिसर्च करना है। ओवरऑल मतलब ये है कि जो रिसर्च का प्रॉब्लम है वो हमें ढूंढना है। यहाँ पे कहा गया है रिसर्च के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, तो सॉल्यूशन तो हम पहले स्टेप में नहीं ढूंढते, पहले में तो सिर्फ प्रॉब्लम ढूंढते हैं, यानी कि एक एरिया ढूंढते हैं कि हमें किस पे रिसर्च करना है। ओके, सो क्वेश्चन नंबर सेवन आ गया। Then we have question number eight, which of the following is a non parametric test? So non parametric test में आ, आ जाता है हमारे पास मीडियन टेस्ट, ठीक है। ये डायरेक्ट आंसर था, इसमें याद रखने जैसा कुछ भी नहीं था।
क्वेश्चन नंबर नाइन में करेक्ट आंसर है ए। यहाँ पर देखो स्टेप्स ऑफ रिसर्च, रिसर्च जब मैंने पढ़ाया है तो उसमें पहले लेक्चर में पहला क्वेश्चन यही था, एज इट इज आ चुका है एग्जाम में, ठीक है। Then we have question number ten, a study of the topic perception of tribal people about formal education. So देखो ट्राइबल पीपल की फॉर्मल एजुकेशन को लेकर यहाँ पर चीजें पूछी गई हैं। सो ओवरऑल अगर इसमें देखें तो इसका करेक्ट आंसर है option number C. Option number C नहीं होगा, ये ऑप्शन नंबर डी होगा, एथनो एथनोग्राफिक रिसर्च। डिटेल में हम ये चीजें ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन से लेकर फिफ्टीन तक का रीडिंग Comprehension है जो अभी मैंने सॉल्व नहीं किया है इस वीडियो में। ओके, सो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, इसमें बी एच ई एल से लेकर के एम ई सी ओ एम के बारे में फुल फॉर्म पूछी गई है। सो इसका करेक्ट आंसर है management and employee communication. Then we have question number seventeen, communication network में सर्कल नेटवर्क की बात की गई है। तो सर्कल नेटवर्क क्या होता है? एक एम्प्लॉय या एक पर्सन अवेलेबल हर एक पर्सन से डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकता है। सो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका करेक्ट आंसर। ग्रेप वाइन एक इनफॉर्मल Communication का टाइप होता है जिसका करेक्ट आंसर है मेटा संचार, ठीक है। एंड इसमें ये तीनों चीजें आती हैं, ये सब चीजें भी हम डिटेल में पढ़ चुके हैं। Then we have question number nineteen जिसका करेक्ट आंसर है बी, इमोशनल कॉन्टेजन, भावनात्मक संक्रमण। अपने आंसर्स मैच जरूर कीजिएगा एंड जो भी स्कोर है मुझे सबने बताना है, ठीक है। Which of the following is considered as distortion of downward communication? ऊपर से नीचे की ओर जब हम Communication करते हैं तो उसमें डिस्टॉर्शन होता है, ठीक है। ये होता है किसकी वजह से? ऑल ऑफ द अबव, ये सब चीजें उसमें होती है। इस क्वेश्चन पेपर को अभी मैं डिटेल में नहीं बता रही, सिर्फ आंसर्स शेयर कर रही हूँ। अगर आप चाहते हो कि डिटेल में मैं इसको बताऊं कि क्यों ये आंसर करेक्ट है, क्या क्या चीजें हैं, तो मुझे कमेंट कीजिएगा, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं हर एक चीज डिटेल में करवा दूंगी, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है option number B. Question number twenty two option number C, twenty three का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। ट्वेंटी फोर का option number D is the right answer, ठीक है, यहाँ पर मैच कर लीजिए। Then we have question number twenty five, ठीक है, पच्चीस क्वेश्चन में three hundred option B correct answer है। छब्बीस में भी option number B correct answer होगा, डिडक्टिव रीजनिंग होती है ये, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, ये आपका आंसर गलत है, यूनिटी ऑफ नेचर, क्योंकि मैं डायरेक्टली आप लोगों को एक कीवर्ड के थ्रू बता चुकी हूँ कि जब भी इंडक्टिव रीजनिंग की बात होती है तो हमेशा वो यूनिफॉर्मिटी ऑफ नेचर ही होता है, तो बिना सोचे समझे ये आंसर हो सकता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का आंसर है डी।
क्योंकि इसमें कॉन्ट्रावेटी बोला है, एक्चुअली ये कॉन्ट्राडिक्टरी होता है, ठीक है। सो ऑल और सम नॉट, यानी कि ए और ओ वाले कॉन्ट्राडिक्टरी होते हैं, सो ए और डी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है 29, Logical Reasoning. ये क्वेश्चन एज इट इज मैं अपने वीडियोस में आपको करवा चुकी हूँ। सो क्वेश्चन नंबर 29 में अगर देखें करेक्ट आंसर सी है। Question number 30 correct answer is 1। ये सब चीजें जब भी हम इरेगुलर मिडल टर्म की बात करते हैं तो उसको डायरेक्टली हम हेत्वाभास के सेक्शन में सव्यभिचारा कहते हैं। ये डायरेक्ट डेफिनेशन है। बहुत इजी पेपर था, डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे गए थे। uh, इस वाले क्वेश्चन का मैं श्योर नहीं हूं, लेकिन करेक्ट आंसर फिर भी सी मुझे लग रहा है। 32 में correct answer is A. Then we have question number 33, इसमें भी correct answer is 3। Okay, then we have 34। Okay, so इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जा हो जाएगा हिस्टोग्राम। पाई चार्ट क्यों नहीं है इसका आंसर? क्योंकि देखो पाई चार्ट इस तरीके से होता है, वन डायमेंशन आपने इसको ये समझ के बोला होगा, लेकिन पाई चार्ट में अंदर इस तरीके से चीजों को डिवाइड किया जाता है जो कि सेकंड डायमेंशन भी रिप्रेजेंट करता है। सो हिस्टोग्राम करेक्ट आंसर है। नॉट पूछा था, ठीक है, सो नॉट है हिस्टोग्राम क्योंकि ये वन डायमेंशनल है। Question number 35, the value of median is determined graphically with the help of graph known as. इस क्वेश्चन में भी मैं उतनी श्योर तो नहीं हूँ, लेकिन क्वेश्चन नंबर डी आप रख सकते हो। अगर आपको इसका श्योर आंसर पता है तो मुझे जरूर बताइएगा। Question 36, NPTEL stands for National Programme of Technology Enhanced Learning. As it is question ना जाने कितनी बार पेपर में आ भी चुका है और ना जाने कितनी बार मैं अपने सेशंस में आपको करवा भी चुकी हूँ। Question number 37, okay, so इसमें करेक्ट आंसर होगा storage devices. Large amount of data को परमानेंटली स्टोर करने में हेल्प करता है। Then we have question number 38, option 1 है इसका करेक्ट आंसर। 39 का option D is the correct answer. So देखो स्टूडेंट्स, अभी तक आपके कितने क्वेश्चन हुए हैं, अगर एग्जाम क्वालिफाई हो रहा है तब तो बहुत अच्छी बात है। एंड अगर आपको लगता है कि आप एक दो नंबर से मिस कर सकते हो एग्जाम, तो अगले एग्जाम की तैयारी जरूर करते रहिएगा, ठीक है। नेट एग्जाम भी आप लोगों का दिसंबर में होने वाला है, उस एग्जाम की तैयारी करते रहिएगा। स्क्रीन पर जो व्हाट्सएप नंबर्स हैं उन पर कांटेक्ट करके आप लोग क्या कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो कोर्सेज को। उन नंबर्स पर कांटेक्ट कीजिए, अंकिता सूद के नाम से आप लोगों को सारी जानकारी मिल जाएगी नेट के examination की भी, ठीक है। सो जरूर आप टारगेट कर सकते हो अगर आपने इस पेपर में अच्छा स्कोर कर लिया है। ओके, सो क्वेश्चन नंबर 40 का करेक्ट आंसर सी है। एडुसैट, इसकी जगह बच्चों को लग रहा होगा कि जी सैट 3 करेक्ट आंसर होगा, तो जी सैट 3 जो है इसी का नाम एडुसैट भी होता है। ओके, सो क्वेश्चन नंबर 41 में देखो टू एंड फोर यहाँ पर आपने लिखा है, लेकिन 41 का करेक्ट आंसर वन होगा कि ये 29 दिसंबर 1993 में काम में आया था, चालू हो गया था एंड इंडिया ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था, ठीक है। 1996 में नहीं, 1994 में इंडिया ने पार्टिसिपेट किया था, इसलिए ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। Next we have third rank है इसमें, ठीक है, फटाफट क्वेश्चन खुद पढ़ लीजिएगा। 43, ओके, सो क्वेश्चन नंबर 43 में एक्सपेक्टेड आंसर थ्री है। ये करंट अफेयर से क्वेश्चन आया है एक, ठीक है, ये मई 2023 में ही रिलीज की गई थी information. Then we have question 44, इसमें कितने 20 गोल्स होते हैं? नहीं होते हैं, मैंने कितने बताए हैं, 17 गोल्स होते हैं, ठीक है। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। न्यूयॉर्क में सितंबर 2015 में इसको अडॉप्ट किया गया था, अपने वीडियोस में मैं पढ़ा चुकी हूँ। Then we have question number 45 जिसका आंसर है सी, जू और पार्क को इसमें इंक्लूड नहीं किया गया है, नॉट इंक्लूडेड पूछा है इन एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है, बाकी सब कुछ किया गया है। फर्स्ट ओपन यूनिवर्सिटी 1982 में थी, एस्टैब्लिश हुई इंडिया में। एंड uh, इसके बाद 47 देखो, ये क्वेश्चन एज इट इज मैंने बताया है, three universities that were establish during 1857, ये मैंने जो फाइव ईयर प्लान वाली वीडियो है उसमें बताया है, ठीक है। सो कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास यूनिवर्सिटी एस्टैब्लिश हुई थी। स्वयं प्रभा, सॉरी, स्वयं का क्वाड्रेंट कौन सा नहीं है? सो पॉडकास्ट नहीं है, ठीक है। E tutorial, discussion forum, e content है, पॉडकास्ट नहीं है। इसके अलावा एनईपी 2020 में एक टारगेट यहाँ पर पूछा गया है जिसका आंसर 2035 है। एंड नैक के बारे में हम पढ़ चुके हैं, national assessment and accreditation council, इसको उन्नीस सौ चौरानवे में यूजीसी के द्वारा एस्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। So I hope students 50 questions में से आप लोगों ने बहुत अच्छा स्कोर किया है। बेझिझक अपना रिजल्ट आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो, कोई भी डाउट है तो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर जल्दी से कांटेक्ट कर लीजिए। Thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best for your future.